Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं b.a.final year eng lit की पोइम जिसका नाम है do something brother, जो कि गोपाल कृष्ण अडिंगा के द्वारा लिखी गई है। सो, इस पोइम में बेसिकली क्या होता है कि जो पोइट हैं उन्होंने क्या कहा है इंसान को कि कुछ तो करो, तुम फ्री मत बैठे रहो, कुछ तो करो। और यहाँ पर ये जो कुछ तो करो का मीनिंग है do something anything means कुछ भी करना है। तो ये क्या है, एक स्टेयर के रूप में कहा गया है, एक व्यंग्य के रूप में कहा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पोइट है वो क्या कहते हैं कि एक इंसान जो कुछ भी करता है वो अपने फ़ायदे के लिए करता है, अपने आप को प्रूव करने के लिए करता है। और जब भी वो कुछ करता है तो वो ये नहीं देखता कि उसके ये जो एक्शंस होते हैं इसका नेचर पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो यहाँ पर जो पोइट हैं उन्होंने व्यंग्य के रूप में ही जो आ, लोग हैं उन्हें कहा है कि कुछ करो, तुम फ्री मत बैठे रहो, तुम कुछ करो। और इसी वे में उन्होंने बताया है कि जो इंसान है वो क्या-क्या करता है और उससे नेचर को कितना नुकसान पहुंचता है। उसने अब तक अपने आप को प्रूव करने के लिए नेचर पर क्या-क्या काम कर दिए हैं, तो उन सब के बारे में यहाँ पर जो पोइट हैं उन्होंने बताया है। सो स्टार्ट करते हैं। This poem satirize people's tendency to prove themselves by compulsively carrying out action without trying to be in sync with nature or considering the consequence of their action. तो यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने क्या किया है, लोगों की जो टेंडेंसी है, जो उनकी प्रवृत्ति है, थिंकिंग है कि मैं अपने आप को प्रूव करना चाहता हूँ, मैं अपने आप को महान दिखाना चाहता हूँ, इस प्रकार की जो उनकी थिंकिंग है, जो प्रवृत्ति है, उसके ऊपर उन्होंने क्या है, स्टायर किया है, व्यंग्य किया है। उन्होंने कहा है कि ये जो इंसान होते हैं, यानी कि जो लोग हैं, वो अपने आप को प्रूव करने के लिए अपने जो एक्शंस होते हैं उन्हें कैरी आउट मीन्स करते जाते हैं, बिना ये सोचे, बिना इस बात को कंसीडर किए कि उनके एक्शन से नेचर के ऊपर क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। For example, in the first stanza the poet writes कि पहले स्टैंजा में पोइट ने क्या कहा है, pull out this leaf, nip this little leaf, crush that flower. कि यहाँ पर ये जितने भी एक्शंस हैं ये सब कौन लोग करते हैं, पीपल करते हैं, और ये जितने भी एक्शंस हैं ये वो अपने आप को प्रूव करने के लिए दिखाते हैं और इससे नेचर के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है इसके बारे में वो नहीं सोचते हैं। तो जो पोइट है वो क्या कहते हैं, do something brother, कि कुछ तो करो, जो तुम ये काम करते रहते हो ना, गलत काम कर रहे हो, बिना सोचे समझे जो करते रहते हो नेचर के ऊपर, तो तुम वो कहते हैं कि करो, इससे लास्ट में जो भी रिजल्ट होगा, जो भी बैड रिजल्ट होगा वो भी तुम पर ही आएगा। तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि तुम ये जो पत्तियाँ हैं इसे तोड़ दो, जो नई नई लीव्स, छोटी छोटी लीव्स हैं, पत्तियाँ हैं, उसे निप यानी कि पहले ही दबा दो, निचोड़ दो। क्रश that flower, flowers है जो उन्हें भी क्रश कर दो।
इन द सेकंड स्टैंजा, और सेकंड स्टैंजा में जो पोइट है वो क्या कहते हैं, he writes earth water the skies they all your geese with golden eggs gouge them out slash them. तो वो कहते हैं कि ये जो अर्थ है, वाटर है, स्काई है, ये सब क्या है, आपने वो सुना होगा सोना, आ, सोने के अंडे देने वाली मुर्गी। तो वो कहते हैं कि सेम तुम्हारे लिए यही चीज़ है, ठीक है, तुम इसे क्या है कि जितना चाहो उतना यानी कि इसका यूज़ अभी तुम कर रहे हो। The poet refer to the fable of the goose with golden eggs in which this goose is killed so its golden eggs can be excreted all at once rather than once per day. तो यहाँ पर सेम पोइट ने वही स्टोरी बताई है सोने के अंडे देने वाली मुर्गी के बारे में कि किस तरीके से एक इंसान अपनी इच्छाओं के लिए, अपने स्वार्थ के लिए क्या करता है कि वो जो मुर्गी जो उसे डेली एक सोने का एग देती थी, तो उस इंसान ने क्या सोचा कि क्यों ना मैं एक बार में ही इस मुर्गी को मार देता हूँ, जिससे कि मुझे एक बार में ही सारे एग मिल जाएँगे और मैं अमीर हो जाऊँगा। तो यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने भी क्या है कि व्यंग्य के रूप में, स्टाइल के रूप में यही कहा है कि तुम अपने ये जो एक्टिविटीज़ हैं इससे क्या है कि अपने आप को प्रूव करने में लगे हुए हो। आज तो आपको पूरी सुख सुविधाएँ मिल जाएँगी, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जब जैसे सोने के अंडे देने वाली मुर्गी का जो हाल हुआ था कि उसको मार दिया गया, जिसके बाद उस पर्सन को जो डेली का एक एग था वो भी मिलना नसीब नहीं हुआ, वैसा ही तुम लोगों के साथ भी होगा अगर तुम बिना सोचे समझे अपने जो एक्शंस हैं उन्हें कंटिन्यू रखोगे। The poet criticize man destructive desire to destroy the bounty of nature to prove himself and his virility. तो यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने मैन के ये जो डिस्ट्रक्टिव डिज़ायर है उसको क्रिटिसाइज़ किया है कि किस तरीके से वो नेचर के द्वारा ये जो वरदान दिया गया है, नेचर के द्वारा जो भी हमें चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती हैं उसे वो किस तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है अपने आप को प्रूव करने के लिए। The poet writes satirically about people's desire to go forward when they encounter something that unlies them or confuses them, such as uh, wind, uh, winter mist, wall of fog. तो यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने क्या है स्टैरिकली यानी कि व्यंग्य के रूप में बताया है कि ये जो लोगों की डिज़ायर है, तुम यानी कि यहाँ पे जो पोइट है वो कहते हैं कि तुम ना गो फॉरवर्ड कि बढ़ते जाओ, तुम्हारी ये जो डिज़ायर है ना डिस्ट्रॉय वाली, ये तुम कंटिन्यू रखो, तुम एनकाउंटर करते जाओ, ठीक है। बहुत सारी रास्ते में ऐसी प्रॉब्लम्स आएँगी जो तुम्हें यानी कि कंफ्यूज कर देंगी, जैसे कि winter mist, wall of fog, ठीक है। सर्दियों के मौसम में ये जो धुंध होती है, धुंध की जो दीवार है वो कहीं ना कहीं तुम्हें कंफ्यूज करेंगी, लेकिन तुम्हें बढ़ते जाना है, go forward. In this situation, इस सिचुएशन में द पोइट राइट्स, पोइट कहता है no no this won't do, यानी कि ऐसा मत करना, तुम तो आगे बढ़ते जाओ, अगर तुम्हें कोई रोक रहा है ना तुम्हें रुकना नहीं है।
You are a simple man, तुम एक साधारण लोग हो। That's your strength, और यही तुम्हारी क्या है, स्ट्रेंथ है। The poet satirize people's desire strength. यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने क्या है, लोगों की जो डिज़ायर है, उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसके ऊपर कमेंट किया है। द पोइट क्रिटिसाइज कह सकते हो या फिर स्टेराइज कर सकते हो people's desire to go forward no matter what without reflection. ठीक है, तो पोइट क्या कहते हैं कि तुम अपनी डिज़ायर को बढ़ते जाओ, ठीक है, तुम्हारी जो भी इच्छाएँ हैं तुम उसको लेकर गो फॉरवर्ड, आगे बढ़ते जाओ। नो मैटर, कोई मैटर नहीं करता है, व्हाट विदाउट रिफ्लेक्शन, कि क्या होने वाला है, बिना ये सोचे तुम बस आगे बढ़ते जाओ। Acting compulsively and destroying the world around them to prove their own strength, कि तुम आगे बढ़ते जाओ, जो भी तुम्हारे एक्शंस हैं उन्हें करते जाओ, ये जो वर्ल्ड जो कि तुम्हारे चारों तरफ है इसे डिस्ट्रॉय कर दो और अपनी जो स्ट्रेंथ है उसे प्रूव कर दो। तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो क्या है कि क्रिटिसाइज़ के रूप में ही लोगों को यानी कि कह रहे हैं कि तुम सही हो, तुम अपने ये जो स्ट्रेंथ दिखा रहे हो ना ये सही है। ठीक है, तो यहाँ पर आ, कहते हैं ना कि आज जैसे हम कभी कहते हैं ना कि मान लो कोई ऐसा पर्सन मिलता है जो कि हमारा काम ख़राब कर देता है, तो वो कहते हैं कि सॉरी मैंने आपका काम ख़राब कर दिया, तो हम कहते हैं ना नहीं नहीं कोई बात नहीं, किस्मत ही ऐसी थी। तो हम क्या करते हैं कि सीधा तो सामने उसको कुछ कह नहीं सकते हैं, तो हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में ये चीज़ कर सकते हैं, कह देते हैं, है ना। डायरेक्ट ना कहकर इनडायरेक्ट वे में जो पोइट है वो भी ये चीज़ें कह रहे हैं लोगों को। At the end of the poem, poem के एंड में द पोइट सजेस्टेड दैट, पोइट कहते हैं man tendency, man's tendency to prove himself will end in destructions, कि ये जो मैन की प्रवृत्ति है ये लास्ट में प्रूव कर देगी उसका खुद का ही एंड, ठीक है, डिस्ट्रक्शन होगा, हर एक तरफ क्या होगा, विनाश हो जाएगा। एज ही राइट, जैसे कि उन्होंने लिखा है, break down the atom, reach for the ultimate world within, find God's own arrow and aim strength at the heart God's own embryo world. तो यहाँ पर कहते हैं कि ठीक है तुम सब कुछ ख़त्म कर दो, ये जो एटम है, ये जो गॉड है, ठीक है, गॉड का जो एम्ब्रियो वर्ल्ड है यानी कि नेचर, नेचर से जो चीज़ें ऑटोमेटिक क्रिएट होती हैं, तुम सब कुछ ख़त्म कर दो। दिस इज़ ए रेफरेंस, तो ये एक प्रकार का रेफरेंस है to people's discovery of atomic weapons, कि किस तरीके से जो लोग हैं उन्होंने क्या है अपनी डिस्कवरी की, खोज की, जिससे कि एटॉमिक वेपन्स बनाए जा सकें। And the threat that humans now pose to their own world, और जो ह्यूमन है वो खुद का ही एक संसार ढूँढने में लगा हुआ है, जैसे कि मून पर ढूंढ रहे हैं ना वो चीज़ें।
Humans have become so intent on proving their power that they now might destroy themselves. कि ये जो ह्यूमन की है ना एक टेंडेंसी, एक प्रवृत्ति कि वो अपने आप को प्रूव करने चला है और इसी यानी कि ये अपने आप को जो अपनी पावर, अपनी जो स्ट्रेंथ है इसको प्रूव करने के चक्कर में एक ना एक दिन खुद को ही ख़त्म कर देगा। तो वही चीज़ें हैं कि किस तरीके से जो मैन है उसने एटॉमिक जो भी पावर्स है उसे गेन किया है और किस तरीके से जैसे अमेरिका है, यूएसए है, सॉरी यूएसए, अमेरिका, रशिया, ये एक दूसरे पर अटैक करते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो अपनी पावर है इसको बढ़ाकर खुद ही का नुकसान कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये अटैक करेंगे तो सामने वाला भी अटैक करेगा, तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला, एक दूसरे का ही नुकसान होगा, जो लोग हैं वही मरते जाएंगे। सो, इसी के बारे में जो पोइट है वो बताना चाहते हैं। होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.